cbse जो है, cbsE जो है central board of secondary education, उसने क्लास ट्वेल्व और क्लास टेंथ की डेट शीट जारी की है कि कब बच्चों का बोर्ड का पेपर होगा। ये डेट शीट जो है 29 दिसंबर को आया है, 29 दिसंबर को आया है। चलिए हम देखते हैं कि cbse ने क्या बताया है इस डेट शीट में। देखिए सर्कुल, आ, सर्कुलर ये cbse ने जारी, जारी की है, जारी किया है कि जो भी पेपर होंगे टेंथ और ट्वेल्व के, उसमें cbse ने कोशिश किया है कि सफिशिएंट हम गैप देंगे। जो भी बच्चे ट्वेल्व के बाद जेईई मेंस का तैयारी करेंगे उनके लिए cbse कोशिश की है डेट शीट में कि अच्छे से वो टेक केयर करे कि ताकि बच्चे जो है इनफ टाइम पा पाएँ पेपर के प्रिपरेशन के लिए। फिर देखिए इसमें cbse और जो है ये कोशिश की है, इंश्योर की है कि कोई भी दो पेपर ऐसा एक दिन ना हो कि एक ही दिन कोई दो पेपर हो। इस चीज़ की cbse ने कोशिश की है कि एक ही दिन दो पेपर ना हो। जो स्कूल, जो पेपर होगा उसकी टाइमिंग सुबह साढ़े दस बजे के बाद रखी है। cbse का डेट शीट आगे अभी मैं अभी दिखाऊंगा। और उसने cbse ने क्लास टेंथ के और क्लास ट्वेल्व के बच्चों के लिए बेस्ट ऑफ लक बोला है। चलिए अब हम देखते हैं cbse की टाइम टेबल। क्लास टेंथ के बच्चों का ये डेट शीट है। क्लास टेंथ में जो है बच्चे जो है उसकी है। देखिए मैं ये डेट शीट दिखा रहा हूँ आपको, यह है ना, यही डेट शीट है सबकी। फिर मैं एक एक करके सबका दिखाऊंगा। देखिए यह है सोशल साइंस, साइंस है, ये आपको मैं धीरे धीरे करके दिखाया। फिर एक एक करके आप देखते हैं कब से चालू होता है डेट शीट। ये क्लास टेंथ का है, जो ये फर्स्ट वाला जो है ये जो है क्लास टेंथ की, क्लास टेंथ की ये डेट शीट है। देखिए जो फर्स्ट पेपर है आपका पेपर जो है 15 फरवरी से चालू हो जाएगा 2023 में। पहला पेपर जिसका पेंटिंग हो, टाइमिंग हो, थाई है, जो, जो जिसका ये पेपर है, cbse ऑफिशियली 15 फरवरी से पेपर चालू कर रहा है। पेपर की चालू होने की डेट देखिए क्या है, पेपर चालू जो होगा आपका टेन थर्टी टू ट्वेल्व थर्टी, जो ये पहले पेपर होंगे ये इससे है। सेकेंड पेपर 16 फरवरी, फरवरी को है। देखिए इसमें मल्टीमीडिया का पेपर हो सकता है, फिजिकल एक्टिविटी ट्रेनर का है। जो जो ये सिलेबस है, इस सिलेबस में जो अगर आप ये लिए होंगे तो आपका पेपर 16 तारीख को होगा। अभी मेन सब्जेक्ट चालू नहीं हुआ। देखिए म्यूजिकल वोकल का होगा ट्वेंटी, सेवनटीन फरवरी को। फिर ये 20 फरवरी को आपका होगा अरेबिक, टिबेटन और फ्रेंच होगा, लैंग्वेज से रिलेटेड है। उसी दिन आपका जर्मन, रशियन, पर्सी, पर्सियन, नेपाली, लिम, लिम्बू, ये सब भाषा के बारे में बताया जा रहा है कि होगा। फिर ये सेकेंड, ये फर्स्ट शिफ्ट वाला है, उसी दिन देखिए ये, इसकी टाइमिंग साढ़े दस से डेढ़ बजे है और ये साढ़े दस से साढ़े बारह बजे तक ये कार्नेटिक म्यूजिक आपका अगर ये सिलेबस होगा तो ये होगा।
फिर देखिए कुछ लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन है, आ, पेपर है, जैसे कोई अगर उर्दू लिया हुआ हो तो उसका पेपर जो है 24 फरवरी से चालू हो रहा है। उर्दू, तमिल, आ, तमिल हो गया, फिर तेलुगु हो गया, मराठी हो गया, गुजराती हो गया, उसका पेपर चौबीस फरवरी से चालू है। वही अब देखिए जो मेन सब्जेक्ट होता है क्लास टेंथ में, सबका पेपर 27 से चालू है। चालू करने के लिए तो CBSE ने 15 फरवरी से ही चालू कर दिया है, लेकिन मेन पेपर 27 फरवरी से होगा। पहला पेपर इंग्लिश का है। फिर देखिए 1 मार्च को आपका पंजाबी, सिंधी, मलयालम है, ये कन्नड़, आसामी, कन्नड़ है, आप देख सकते हैं। फिर सेकेंड मार्च को आपका ये तेलुगु, बोडो, जापानीज, भूटिया, स्पेनिश, कश्मीरी है। फिर ऐसे ये पेपर है। फिर आप देख रहे हैं 4 मार्च को ये मेन पेपर, 4 मार्च को आपका किसका पेपर है, 4 मार्च का आपका पेपर साइंस का है। ये मेन सब्जेक्ट होते हैं जो बच्चे मैक्सिमम लेते हैं। फिर 6 मार्च का आपका देखिए, 6 मार्च का आपका फिर आ गया ये home science, multi skill foundation course आ गया। फिर आपका एलिमेंट ऑफ बिजनेस आ गया ये 9 मार्च का। फिर संस्कृत, संस्कृत भी बच्चे लेते हैं, संस्कृत आपका देखिए ये 11 मार्च को है। फिर ये कंप्यूटर एप्लीकेशन बहुत बच्चे कंप्यूटर लेते हैं, कंप्यूटर का पेपर जो है आपका 13 मार्च को है। ऐसे ही सोशल साइंस, अभी मेन सब्जेक्ट आ गया, सोशल साइंस का पेपर आपका 15 मार्च का है। फिर ये देखिए हिंदी का, हिंदी का पेपर जो है आपका वो 17 मार्च को होगा। और लास्ट पेपर जो आपका मैथ, मैथ ही मेन होता है टेंथ में, मैक्सिमम स्टूडेंट लेते हैं मैथ सब्जेक्ट, मैथ का पेपर आपका 21 मार्च को होगा। मतलब CBSE ने स्टार्ट किया है पेपर 15 फरवरी से और ख़त्म हो रहा है 21 फरवरी को। अगर आप मेन सब्जेक्ट देखेंगे math, Hindi, English, science, SST, तो इसका देखिए फिर से मैं मेन सब्जेक्ट का दिखा दे रहा हूँ। ऐसे तो आप देखें ये मेन सब्जेक्ट देखिए, जो मेन सब्जेक्ट है पेपर आपका स्टार्ट हो रहा है 27 फरवरी से। 27 फरवरी को आपका है इंग्लिश का पेपर, ये क्लास टेंथ का है। फिर देखिए आपका फिर आ जाएगा संस्कृत का पेपर है 11 मार्च को, 11 मार्च को आपका संस्कृत का पेपर है। सोशल साइंस एसएसटी का आपका पेपर है 15 फरवरी को। हिंदी का पेपर है आपका 17 मार्च, आप नहीं सॉरी, ये एसएसटी का सोशल साइंस का पेपर आपका 15 मार्च को है। फिर 17 मार्च को आपका है हिंदी का पेपर और 21 मार्च को आपका मैथ का पेपर। देखिए बीच में साइंस छूटा है, साइंस देखिए साइंस आपका 4 मार्च को पेपर है। ये थे क्लास टेंथ के डेट शीट जो CBSE ने जारी की है। आप यहाँ देख सकते हैं, बोला है कि CBSE जो है आ, सभी बच्चों को CBSE की गाइडलाइन फॉलो करनी पड़ेगी टाइम टू टाइम। आप इस वेबसाइट से आप देख सकते हैं बच्चों को एडमिट कार्ड, जो नॉर्मल सी चीज़ होती है कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा, फिर आप डेली जो है क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के लिए आ, आपको पंद्रह मिनट की टाइम दी जाएगी स्टार्टिंग में। तो ये सब बेसिक चीज़ है। ये जो गाइडलाइन है ये cbse ने जो ये डेट शीट है, जो पेपर का डेट आया है वो 29 दिसंबर को आया है, ये cbse ने दिया है। ये था क्लास टेंथ के आ, जो cbse ने डेट शीट निकाली है, cbse ने जो एग्जाम पेपर की डेट शीट निकाली है, ये था। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको क्लास ट्वेल्व के cbse द्वारा जो डेट शीट निकाला उसके बारे में बताऊंगा। ओके, थैंक यू, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।